Om Sai Ram, welcome to Sai Samarpan channel. मैं हूँ आपके साथ में विन्नी और आज जो मैं आपसे बात करने आई हूँ ना, इसे सुनने के बाद ना आप खुद से प्यार करने पर मजबूर हो जाओगे, खुद से प्यार करने लगोगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए मैं आपको कहानी के माध्यम से बताऊंगी कि आप अपने आप से प्यार कैसे कर सकते हो और खुद से प्यार करने पर ना मजबूर हो जाओगे आप इस कहानी को सुनने के बाद। तो चलिए शुरू करते हैं। एक गांव था और उस गांव में एक आदमी रहता था और उस आदमी के गांव के पास में एक पहाड़ था और वो आदमी रोज़ सुबह उस पहाड़ पे जाया करता था, बस ऐसे ही बैठने के लिए, और वहाँ पर रोज़ जाकर बैठता था और वापस आ जाता था। तो रोज़ की तरह वो जाता था। तो एक दिन क्या हुआ, वो जैसे रोज़ जाता था तो एक दिन उसका बेटा पीछे से आया और अपने पिता का हाथ पकड़ लिया और कहता है कि मैं भी साथ चलूँगा, मैं भी आपके साथ जाऊँगा, ऐसा बोलता है वो अपने पिता को। तो उनके पिता बोलते हैं, उन्हें समझाते हैं कि बेटा नहीं, पहाड़ों का रास्ता ना बहुत छोटा है और बहुत लंबी चढ़ाई है उसकी, आप नहीं चढ़ पाओगे और पहाड़ों के रास्ते तो वैसे भी बहुत मुश्किल होते हैं, आप नहीं चढ़ पाओगे, आप बच्चे हो। तो उसके पिता उसे समझाने लगे, लेकिन बच्चे कहाँ मानते हैं, वो ज़िद पर अड़ गया कि नहीं मैं जाऊँगा। तो वो अपने पिता को समझाने लग गया, ज़िद पर अड़ गया। तो उसके पिता ने उस बात को मान लिया और उसकी ज़िद को मानकर उसका कसकर हाथ पकड़ लिया अपने बेटे का और दोनों ही वो पहाड़ की तरफ चलने लगे। जब वो पहाड़ की तरफ चल रहे थे धीरे धीरे, तो लेफ्ट साइड पहाड़ थे और राइट साइड खाई थी। तो वो धीरे धीरे चल रहे थे और रास्ता जो था वो बहुत छोटा था। बस वो पहाड़ों की चोटी तक पहुंचने ही वाले थे कि रास्ते में ना एक बहुत बड़ा पत्थर रखा हुआ था। अब जो उनके पिताजी थे वो रोज़ जाते थे, उन्हें तो पता था कि वहाँ पर एक पत्थर रखा हुआ है और वो आराम से साइड से निकल गए। और छोटा जो बच्चा था जो फर्स्ट टाइम आया था अपने पिता के साथ, उसे तो पता ही नहीं था कि वहाँ पर एक पत्थर है और वो अचानक जाकर वो टकरा जाता है और उसके नी में यानी कि घुटने में लग जाती है और उसके मुंह से ना एकदम से आवाज़ निकलती है, एकदम चीख निकलती है आ की। तो क्या हुआ, पहाड़ों का एरिया था और वहाँ पर जो उस बच्चे की आवाज़ थी अचानक से गूंजी। तो उसे लगा कि उसे कोई तंग कर रहा है, उसे कोई देख रहा है और उसका मजाक उड़ा रहा है। तो उसे बहुत गुस्सा आया और दोबारा से वो कहता है, कौन हो तुम? तो पीछे से आवाज़ आती है, कौन हो तुम? उसे लगा कि ये क्या हो रहा है, मतलब वो घबरा सा गया। फिर वो बोलता है, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। तो पीछे से भी गुस्से में यही आवाज़ आ रही थी, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। तो वो अचानक से घबरा रहा था कि मैं जैसे बोलता हूँ वैसे ही पीछे से आवाज़ आती है, तो ये क्या है? तो उसने डर की वजह से ना अपने पिता का हाथ और कसकर पकड़ लिया और अपने पिता से पूछता है, पिताजी ये कौन है जो मुझे तंग कर रहा है, जो मुझे डरा रहा है, कौन है ये? तो उसके पिताजी मुस्कुराकर पता है क्या करते हैं, उसके पिता मुस्कुरा कर ना ज़ोर से बोलते हैं, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। तो पीछे से आवाज़ आती है, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। बच्चा ये बात सुन के तो पहले मुस्कुराता है तो वो जो बच्चा था वो एकदम से हैरान रह जाता है, ये क्या हो रहा है? मतलब मैं बोलता हूँ तो मुझे गुस्से में पलट कर जवाब आते हैं और मेरे पिताजी ने बोला तो वही इंसान मेरे पिताजी को इतने प्यार से जवाब दे रहा है और उनसे ये कह रहा है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। तो वो बच्चे के पिताजी है ना, वो दोबारा से बोलते हैं, तुम बहुत अच्छे हो। तो पीछे से आवाज़ आती है, तुम बहुत अच्छे हो। तो वो बच्चा कहता है पिताजी से, पिताजी ये क्या हो रहा है, ये कौन है जो आप बोलते हो तो आपको अच्छे अच्छे जवाब मिलते हैं, लेकिन मैं बोलता हूँ तो मुझे हमेशा बुरे बुरे गुस्से में जवाब आते हैं। तो वो बच्चा अपने पिता से पूछता है, पिताजी ये क्या हो रहा है, मुझे समझ नहीं आ रहा, आप समझाइए कि अगर मैं बोलता हूँ तो हमेशा गुस्से में जवाब आते हैं, अगर आप बोलते हो तो आपके जवाब हमेशा अच्छे आते हैं, तो ऐसा क्या हो रहा है? तो उसके पिता मुस्कुराते हैं और बोलते हैं कि बेटा ये तुम्हारी ही आवाज़ है जो गूंज रही है इस पहाड़ों में, तुम जैसा बोलोगे ना वैसे ही जवाब आएंगे। तुम गुस्से में बोल रहे हो इसलिए तुम्हें गुस्से में जवाब आ रहे हैं, अगर तुम अच्छे से बोलोगे तो तुम्हें अच्छे अच्छे जवाब आएंगे। तो ऐसे ही हमारी ज़िंदगी है, जैसा हम सोचते हैं ना वैसा हमारे साथ होता है। हमारी ज़िंदगी बिल्कुल वैसी हो जाती है जैसा हम सोचते हैं। अगर हम मान लेते हैं ना कि हमारी ज़िंदगी बुरी है तो हमारी ज़िंदगी सच में बहुत बुरी हो जाती है। और अगर हम हमेशा सकारात्मक सोचते हैं, अच्छा सोचते हैं अपनी ज़िंदगी के बारे में, तो हमेशा अच्छा होता है। जितना आप अपनी ज़िंदगी से प्यार करोगे, आप अपनी ज़िंदगी के बारे में अच्छा अच्छा सोचोगे ना, तो वही चीज़ें हमें वापस लौट कर मिलती हैं। हमें अपनी ज़िंदगी से बहुत प्यार करना चाहिए। तो वो छोटा बच्चा था ना, उसके दिमाग में ये बात घर कर गई और जब वो बच्चा उस चोटी पर पहुंचता है ना, तो वो बच्चा अपने दोनों हाथ फैलाकर खिलखिलाकर हंसता है और पूरी ताकत के साथ अपने बोलता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। और वहीं से वो आवाज़ आती है। तो ऐसे ही हम अपनी ज़िंदगी में कर सकते हैं। हम अपने आप से अपनी ज़िंदगी को बोल सकते हैं कि मैं अपनी ज़िंदगी से बहुत प्यार करता हूँ, मैं अपने आप से बहुत प्यार करता हूँ। फिर देखिए आपकी ज़िंदगी में सब कुछ अच्छा होगा, सब कुछ पॉजिटिव होगा। जो लोग नेगेटिव है ना, तो प्लीज़ नेगेटिव मत होइए। आपकी ज़िंदगी में अगर कुछ प्रॉब्लम है तो वो परमानेंट नहीं रह सकती। वो प्रॉब्लम आज है, कल नहीं होगी। आप अपनी ज़िंदगी को जियो, खुलकर जियो, क्योंकि ये वक्त वापस नहीं आएगा और आप जैसा सोचोगे ना वैसा ही होता है। सच में हम जैसा सोचते हैं, जो इंसान पॉजिटिव होगा ना, आप हमेशा नोट करना, उसके साथ हमेशा पॉजिटिव चीज़ें ही होती हैं। और जो इंसान नेगेटिव होता है ना, वो हमेशा नेगेटिव ही रहता है। वो इंसान इतना नेगेटिव हो चुका होता है ना कि अगर उसके आगे पॉजिटिव चीज़ें भी आ जाए ना, तो वो हमेशा नेगेटिव ही रहेगा। उसको पॉजिटिव चीज़ों में से भी नेगेटिव चीज़ें ही दिखाई देंगी, चाहे कोई इंसान हो या कोई चीज़ हो, वो कभी पॉजिटिव नहीं हो सकता। और इसलिए बाबा हमेशा आपसे कहते हैं ना कि हमेशा सकारात्मक रहिए, हमेशा उन लोगों के साथ रहिए जो पॉजिटिव सोचते हैं, जो सकारात्मक सोचते हैं। बाबा हमेशा कहते हैं कि नेगेटिव चीज़ों से और नेगेटिव लोगों से हमेशा दूर रहो। आप कभी नोट करना, जहाँ पर बहुत अच्छा माहौल है ना, खुशनुमा माहौल है, वहाँ पर आप खड़े होकर देखिए, वहाँ पर आप रुक कर देखिए, बातचीत कर कर देखिए, आपको ना वहाँ से बहुत अच्छी वाइब्स आएंगी, बहुत अच्छी। और आपका मन जो है ना, अगर बुझा भी हुआ है ना, आपका मन दुखी भी है ना, तब भी आप खुश हो जाओगे। देखना आपका माइंड है ना बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा और आपका कुछ करने का दिल करेगा। वहीं अगर हम अपोजिट साइड देखें ना, अगर कोई नेगेटिव इंसान है, अगर कोई आपके पास एक सेकंड भी रुक जाएगा ना, पाँच मिनट भी रुक जाएगा, तो वो आपको इतना नेगेटिव कर देगा ना, तो बस आप इतने नेगेटिव हो जाओगे ना, अगर आप खुश भी होगे ना तो आप बिल्कुल सैड सैड हो जाओगे, दुखी हो जाओगे, आपका कुछ भी करने का मन नहीं करेगा, आपको लगेगा कुछ नहीं है, ये ज़िंदगी तो बर्बाद है, आपको लगेगा इस लाइफ में कुछ है ही नहीं। तो इसलिए कहते हैं वाइब्स का बहुत अफेक्ट पड़ता है। अच्छे लोगों के साथ में रहेंगे तो अच्छा अफेक्ट पड़ेगा, अच्छी वाइब्रेशंस आपको मिलेंगी। आपको पॉजिटिव माहौल की बहुत ज़रूरत है। जो लोग नेगेटिव है ना, उन्हें पॉजिटिव माहौल की बहुत ज़रूरत है। अपने आसपास के माहौल को ना एकदम पॉजिटिव रखिए। अगर आपके घर में या बाहर ऐसे कई लोग हैं जो नेगेटिव हैं, तो वो दिखे ना तो वहाँ से दूर हो जाइए, उनसे बात मत कीजिए। जितना हो सके ना उन लोगों से दूर रहने की कोशिश कीजिए और पॉजिटिव माहौल में रहने की कोशिश कीजिए। फिर देखना आपको पॉजिटिविटी मिलेगी और आप खुश भी रहोगे, अपने आप से प्यार करोगे। आई होप ये बाबा का जो मैसेज है आप लोगों तक पहुंच चुका है। और जो बच्चे बाबा के नेगेटिव रहते हैं, हमेशा गलत गलत ही सोचते हैं, बुरा बुरा ही उनके दिमाग में चलता है, तो वो आज से बाबा से प्रॉमिस करेंगे। इनफैक्ट हम सभी बाबा से प्रॉमिस करेंगे कि बाबा अच्छा सोचेंगे और अच्छे लोगों में रहेंगे, हमेशा पॉजिटिव रहेंगे, नेगेटिव नहीं सोचेंगे, बिल्कुल नहीं सोचेंगे। तो चलिए मैं लूँगी समाप्ति, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही बाबा के मैसेजेस के साथ में। तब तक के लिए ओम साई राम, जय साई राम।